Okay students, welcome back again. आज हम वर्क एनर्जी के थ्योरम के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। वर्क एनर्जी थ्योरम पता है ना? नहीं पता है तो लास्ट वाला लेक्चर देख लो। अभी उसके एप्लीकेशंस करते हैं। एक क्वेश्चन मैंने दिया है यहाँ पे कि कोई ब्लॉक है, ये क्वेश्चन तुम फुर्सत से पढ़ लेना वीडियो पॉज करके, मैं पढ़, पढ़ने में टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। ये गिवन डेटा क्या है मैं यहाँ पे बता रहा हूँ तुम्हें। ब्लॉक है जिसका मास एम है, जो वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकेंड से ऊपर चढ़ रहा है, और ये सरफेस है, ये फ्रिक्शन वाला सरफेस है जिसका coefficient of friction one by root three दिया है, angle of inclination 60 given है, और हमें पूछा है कि ये ब्लॉक जब यहाँ से नीचे गिरेगा तो गिरने से पहले जो ये, जब वो यहाँ पे रहेगा तो उसकी फाइनल वेलोसिटी कितनी है वो बताओ। और यहाँ पे यहाँ से यहाँ ये लेंथ भी गिवन है, that is two root three metre, inclined at two root three metre, ठीक है। सो हमने कहा कि अभी वर्क एनर्जी थ्योरम से हमें सॉल्व करना है। This is initial position, this is final position. So from initial, ये डायग्राम मैंने यहाँ पे रीड्रॉ की है। So this is initial position and ये फाइनल पोजीशन। तो यहाँ पे कितने वर्क डन हो रहे हैं, कितनी काइनेटिक एनर्जी हम लिखेंगे। वर्क एनर्जी थ्योरम का सिंपलेस्ट फॉर्म हमें पता है, initial kinetic energy plus positive work done by the forces minus negative work done by the forces is equals to final kinetic energy. ये शॉर्ट में मैंने लिखा है, positive work done by the forces और ये negative work done by the forces. Sign कैसा है बीच में, minus. Initial kinetic energy half M V square, 10 metre per second square दिए, so half M V square, half into M into ten square, ठीक है, प्लस पॉजिटिव वर्क डन कौन कर रहा है, इन दिस डायरेक्शन कोई फोर्स है क्या, हमने कहा कोई फोर्स नहीं है, तो वो हमने लिखा पॉजिटिव वर्क डन कोई नहीं है तो जीरो लिखा। निगेटिव करने वाले दो खिलाड़ी है, हमने इसकी एफ बी डी निकाली। इसकी एफ बी डी कैसे निकालोगे रे, नीचे एम जी, यहाँ पे M G cos sixty degree, यहाँ पे M G sine sixty degree, right. So M G के दो कंपोनेंट मैंने यहाँ दिखा दिए। ब्लॉक ऊपर जा रहा है तो फ्रिक्शन भी है, फ्रिक्शन कहाँ लगेगा, पीछे, यहाँ पे फ्रिक्शन क्या होता है, mu into N. So this is the F B D, okay. अच्छा अभी so negative work done by friction force, so हमने लिखा mu into N into length L. सिर्फ म्यू इंटू एन लिख के छोड़ना मत, इंटू एल करना है क्योंकि ये वर्क डन है, ठीक है। So mu into N into L minus, ये भी माइनस क्यों, क्योंकि ये दोनों फोर्सेस नीचे है, डिस्प्लेसमेंट कहाँ है, ऊपर है, इसलिए दोनों में माइनस है। M G sine sixty into L is equals to final kinetic energy half M V square. तो यहाँ से वी एफ का आंसर हमें फाइंड आउट करना। एम एन को क्या पुट करोगे अभी, N is equals to M G cos sixty degree normal reaction and this is the component of gravitational force, दोनों बराबर है, तो एन की वैल्यू हमने पुट कर दी भाई M G cos sixty degree. तो हर जगह पे M M M M cut हो जाएगा, ठीक है। फिर वैल्यूज हमने पुट की, क्या वैल्यू हमने पुट की, म्यू की value one by root three put की, जी की वैल्यू टेन हमने पुट की, कॉस सिक्सटी की value one by two put की और एल की value two root three put की। यहाँ पे जी की value ten, sine sixty is root three by two and L की value two root three. Half तो कट हो गया था, एम भी कट हो गया, वी फाइनल यहाँ से आ जाएगा। And when you solve this you get the answer root twenty metre per second, that is option C is correct. So इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Option C. ओके, अभी करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। माउस क्यों नहीं चल रहा?